दोस्तों, rubina dilaik के देवर और अभिनव के भाई को बेहद बुरी तरह से पीटा गया था। उन्हें इतनी बेरहमी से पीटा गया कि अब वो जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहे हैं। बताया जा रहा है कि पिछले तीस दिनों तक वो हॉस्पिटल के आईसीयू वार्ड में एडमिट थे और अब वो पैरालाइज्ड हो चुके हैं। आपको बता दें कि इस मामले में एफ आई आर दर्ज कराने के लिए उनकी फैमिली ठोकरें खा रही है। टीवी इंडस्ट्री की इतनी बड़ी हस्ती होने के बावजूद अभिनव की फैमिली की तरफ से एफ आई आर दर्ज नहीं की गई है, जिसके चलते अब खुद अभिनव इस मामले में आगे आए हैं। बिग बॉस फेम एक्टर Abhinav Shukla ने अस्पताल के बिस्तर पर अपने चचेरे भाई की तस्वीरें शेयर की और ट्वीट किया, मेरे चचेरे भाई को बेरहमी से पीटा गया। जब वो बेहोश था, नग्न करके उसे मरने के लिए छोड़ दिया गया था। किसी तरह वो बच गया। उसने आईसीयू में तीस दिन बिताए। अब वो पैरालाइज्ड है। बहुत कुछ हुआ, लेकिन हम सभी संबंधित पीएस से एफआईआर दर्ज करने की भीख मांग रहे हैं। आईपीएस अधिकारी सुरेंद्र लांबा की ओर से अभिनव शुक्ला को उनके ट्वीट पर क्विक रिस्पांस मिला है। उन्होंने अभिनव को कहते हुए लिखा, कृपया पीएस ममून कैंट में अपना बयान दर्ज कराइए। उन्हें पहले ही कानूनी कार्रवाई सुनिश्चित करने के लिए निर्देशित किया जा चुका है। साथ ही अगर कोई समस्या है तो मेरे साथ शेयर करें। हम कमिटेड हैं कानून और सच्चाई के अनुसार न्याय सुनिश्चित करने के लिए। जय हिंद। अभिनव ने अधिकारी को धन्यवाद करते हुए लिखा, धन्यवाद सर। अब देखना ये होगा कि अभिनव के भाई को इस मामले में कब तक इंसाफ मिल पाता है। वेल दोस्तों, इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही ऐसी तमाम लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।